Hey good morning all, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। सो, आज की रीडिंग हम करने वाले हैं, देखेंगे हम एंजल गाइडेंस, जैसा कि हम डेली देखते हैं वैसे ही हम देखा करेंगे। प्लीज़ गाइड कीजिए यूनिवर्स, एंजल्स एंड सिस्टर्स, क्या है आज के लिए एंजल गाइडेंस इन लोगों के लिए जो भी मेरे व्यूवर्स देख रहे हैं। सो जनरल रीडिंग है, इस बात का ख्याल रखना है आपको। ओके, प्लीज़ गाइड कीजिए, प्लीज़ गाइड कीजिए। चलो ठीक है, कार्ड को रख देते हैं। अब निकालते हैं कार्ड्स। हम्म, और ओके, और देख लेते हैं। ठीक है, ठीक है, थ्री कार्ड्स आ गए हैं मेरे पास। बॉटम ऑफ द डेक देख लेते हैं। बॉटम ऑफ द डेक है नंबर नाइन। नंबर नाइन आज डेट भी है, देखो। <laughs> नंबर नाइन आज डेट भी है, है ना? नाइन है या टेन है मुझे याद नहीं है, आई थिंक नाइन ही है। सो नंबर नाइन हो सकता है कि किसी किसी का बर्थडे हो आज। नंबर नाइन आपके पर्सन का बर्थडे हो। नंबर नाइन से रिलेटेड कुछ ऐसा हो सकता है। इसमें स्पिरिचुअलिटी की तरफ आपका ध्यान बढ़ रहा होगा, कुछ ऐसा दिख रहा है, चीज़ें जो काफ़ी आपके मन को परेशान कर रही हैं, आप, आपको चैन नहीं मिल रहा है, ठीक है, आप काफ़ी परेशान हो रहे हो। तो यहाँ से जो है ना बाहर निकलने की कोशिश कर रहे हो। मन परेशान है, मन आ, बहुत ज़्यादा परेशान है और उससे जो है ना बाहर निकलना है आपको, और निकलने की कोशिश लगातार की जा रही है आपको, आप आपके द्वारा, ठीक है। सो ये है। ओके, सो फर्स्ट कार्ड मेरे पास स्ट्रेंथ का कार्ड है, number eleven, nine of Raphael and ace of Raphael. मैंने कहा तो कि <laughs> नाइन नंबर है ना। सो, देखो यहाँ कार्ड्स क्लियरली बता रहे हैं आपके लिए कि आपके जो पर्सन है ना, आपके जो पर्सन है यहाँ पे, मुझे आपकी लव लाइफ के लिए स्पेशली दिखता है कि आपकी लाइफ में आपके पर्सन आने वाले हैं। लव लाइफ के लिए बहुत ही पॉजिटिव चेंज आने वाला है, इमोशनल चेंज। आपकी विश है, आपकी विश है अपने पर्सन के साथ, कोई भी विश हो, ठीक है, उसको फुलफिल करने का आपके पर्सन और आपके बीच का जो रिलेशन है वो सही करने का, अगर आपकी विश है वो आपकी विश जो है ना फुलफिल होने वाली है। आपकी लाइफ में चेंजेस आने वाले हैं, नई अपॉर्चुनिटी आ सकती है, नए कह सकते हैं कि एक एक नया हो सकता है ना कि आपकी लाइफ में एक नया चांस आए, है ना। करियर के मामले से मैं मैं देखूं तो यहाँ पे भी जो है ना मुझे चेंजेस ही नज़र आ रहे हैं। यहाँ पे ऐसा दिखता है जैसे कि आ, ऐसा दिख रहा है जैसे कि आपके सामने नई जॉब, नया आ, कुछ ना ऑफ़र किया जाने वाला है आपको, जिससे आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी, जिससे आपकी ज़िंदगी में चेंजेस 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 आते रहेंगे, है ना। बहुत ही खूबसूरत सा चेंज आएगा, पॉजिटिव चेंज आएगा, नेगेटिव चेंज नहीं आएगा। यहाँ पे पॉजिटिव चेंज होने के लिए कार्ड्स बता रहे हैं आपको। कार्ड्स बता रहे हैं कि आपको विश मांगनी चाहिए, आपको एक विश मांगनी चाहिए जिससे जो है ना आपकी विश जो है ना पूरी हो सके। अगर कोई विश मांग रहे हो या नहीं मांग रहे हो तो मांगना स्टार्ट करो, ईश्वर से मांगना स्टार्ट करो। मांगोगे उससे ईश्वर से ना तो वही मिलेगा आपको, बिना मांगे वो नहीं देगा कुछ। कभी कभी होता है कि वो बिना मांगे कुछ नहीं देता, सो आपको मांगना पड़ता है, ठीक है, क्योंकि ईश्वर समझता है इसके पास है, नहीं होता तो ये मुझसे ज़रूर माँगता है ना। तो यहाँ पे मुझे लगता है कि ईश्वर से प्रार्थना करनी चाहिए, मांगनी चाहिए जो आपकी विश है, जो आपकी दुआएं हैं, जो आप चाहते हो अपनी लाइफ में मैनिफेस्ट कर रहे हो और वो आपकी मैनिफेस्टेशन फुलफिल नहीं हो रही है। सो यहाँ पे मुझे यही नज़र आ रहा है आपके लिए कि आ, आपके जो पर्सन है ना, उनकी जो विश है, उनकी जो आपके साथ वो विश है वो फुलफिल होते हुए मुझे नज़र आ रही है। आपका जो भी सपना है, आपका करियर है या फिर जो भी है वो फुलफिल होगा, ठीक। दोनों कार्ड्स मुझे बता रहे हैं। और यहाँ पे स्ट्रेंथ का भी कार्ड है जो कि मुझे बता रहा है कि देखो अपने अंदर पावर रखने की बहुत ज़रूरत है। अगर हम पावरलेस हो जाए ना, फिर हमारे पास कुछ नहीं होता, ठीक है।
सो अपनी पावर को पहचानो, अपने दिल को पहचानो, आपका दिल क्या चाहता है, क्या नहीं चाहता है, क्या करना चाहते हो आप अपनी लाइफ में, उसको थोड़ा सा जो है ना पहचानो और करो। जो आप चाहते हो वो अपनी लाइफ में आप कर सकते हो, बस आपको पहचानने की ज़रूरत है, बस आपको लगे रहने की ज़रूरत है, ठीक है। आप लगे रहो उसमें। और मैं यही कहूँगी कि जो भी करो, ठीक है, अपने आप पे भरोसा रख के करो। अगर कोई भी आपको अपनी लाइफ में कुछ भी काम करना है, कुछ भी, तो उस चीज़ को जो है ना कंट्रोल करने की कोशिश करो। अपने अंदर जो गुस्सा वगैरह है ना उसको कंट्रोल करने की कोशिश करो, क्योंकि यहाँ पे कार्ड्स बताते हैं कि आपको कंट्रोल करना है, ओके। अपने गुस्से पे काबू पाना है आपको, कैसे भी करके, क्योंकि जिसने गुस्से पे काबू पा लिया उसने सब पा लिया, अपने मन पे काबू पा लिया उसने सब पा, पा लिया, वही मजबूत पर्सन होता है, ठीक है। तो यहाँ पे कार्ड्स क्लियरली बता रहे हैं कि आपको स्ट्रेस नहीं लेना है, कूल रहो और जो भी करना है काफ़ी सोच समझ के करना, जो भी करना अपनी लाइफ में। और यही है कि आप दूसरों को रास्ता दिखाते हो और अब जो है आपको रास्ता खुद दिखाने वाला ईश्वर है, सो आप उस पर भरोसा रखो और मेडिटेशन वगैरह करो ताकि आपका मन शांत रहे और आपको जो आंसर्स चाहिए ईश्वर से वो आपको एंजल्स एंसेस्टर्स आपको दे सके। सो मेडिटेशन बहुत ज़रूरी है, मेडिटेशन करो आप, ओके। सो ये है। सो आज की रीडिंग ये रही। मिलते हैं अब अगली रीडिंग में। डोंट नो आगे टॉपिक क्या होगा, बट कार्ड रीडिंग अपलोड करूँगी पहले, ठीक है, उसके बाद कैंडल रीडिंग, ओके। सो ये रही आपकी रीडिंग। मिलते हैं अगली रीडिंग में फिर। तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुश रहिए। Bye bye.